C.A.A. के विरोध में अर्विंद केजरिवाल का बयान धूर्टता पूर्ण है और विशहल है मैं अर्विंद केजरिवाल जी से ये पूछना चाहता हूँ कि जो वो हिंदू, सिख, जैन, बौध, पार्सी, शर्णार्थियों को भारत में आने से रोकने के लिए विलाप कर रहे हैं, जूट बोल रहे हैं, लोगों की नौक्रियां चली जाएंगी, इस तरह की बाते कर रहे हैं मैं ये पूछना चाहता हूँ, दिल्ली के मुक्यमंत्री ये जवाब दें कि रोहिंगिया और बांगला देशी गुसपैटियों के बारे में उनकी क्याराय है जो अमानतुल्ला खान ने रोहिंगिया गुसपैटियों को बसाने का काम किया 10,000 रुपे महीना देने की जो बात वहाँ पे आई असलाम आलेकूम, मैं अमानतुल्ला, ओकला विधायक और चेर्में दिल्ली वकबोर्ट आज हमने यहाँ जो परसो रोहिंगिया के लोग जिस कैम्प में रहते थे एक महीने का राशन और 10,000 रुपया कैश में ने दिये हैं हर एक फैमिली को 10,000 रुपया पे आई दिल्ली के सरकार में जुड़े हुए लोगों के द्वारा, आमानी पार्टी के लोगों के द्वारा रोहिंगियों और बांगलादेशी घुसपैटियों के अधार काड़, राशन काड़ बनवाने की बात, उनके कैम्प लगवाने की बात इसके बारे में आस्ता करविंद केजरी वाले मूँ क्यों नहीं खोला, जवाब क्यों नहीं दिया, क्या हिंदू, सिख, जैन, बौध और पार्सी शायनारतियों से ये आपकी दुश्मनी है, उसके अलावा सारे गुसपैटिये भी आपके मित्र हैं, आपके परिवार के लोग हैं, आपके दमाद हैं, उनको आप स्वागत करते हैं, उनको आप कैम्प लगाते हैं, उनके आप पै पार्सी के लोगों की, हिंदू, बौध ओं की, पार्सी की, तब आप रोना शुरू कर देते हैं, बहरत में जगे नहीं हैं, भारत में लोगों के लिए जगे नहीं है, दो हजार चौदा तक जो लोग आ चुके हैं, उनके लिए ये कानून है, तो इसमें इस प्रकार का भय ये का वाथावरंड मनाने की क्या आवश्चकता है? शर्मानी चाहिए आपको, और ये आपका विशेलापन आपकी धूर्तथता, आपकी इस प्रकार की शत्रू की मान सिक्ता, हिंदू शर्णार्थियों के प्रती, सिख्ञ शर्णार्थियों के प्रती, बाहुद, जैं, प झाल झाल